हम लोग यहाँ पर दो अलग तरह की परिस्थितियों को फेस करते हैं एक हम एक दूसरी परिच्छाओं की बात करते हैं कम्टेटिब जो की हमारे लेबल की परिच्छाओं होती है जो की UPSI, BEU की बैच के लिए या यूतरप्रदेस लेकपाल के लिए S.S.C. के लिए, बैंकिंग के लिए जहां भी परिच्छाओं आती हैं उन्हों हम अपने लेबल को कबर कर रहे हैं जबकि एक Engineering लेबल की परिच्छाओं होती है जिसमें की चीज़े बड़ी हाई होती हैं बड़ी दूसरे लेबल की होती है हम यहां पर अभी भी क्रमचे संचे का बिलकुल प्रियोग नहीं किये हैं पर मुडेशन कंबिनेशन बिलकुल अप्लाइड नहीं हुआ है फिर भी आपने जो बेसिक चीज़े होती हैं उसको आपने अच्छी तरह से यहां पर सीखा है मैंने प्राइक्ता को पढ़ाने के दौरान सुरुआत ही यहीं से किया था कि हमारे जीवन की उन तमाम सारी परिस्थितियों को जिसमें हम चीज़ों के बारे में अबजर्वेशन करते हैं अपना ब्यू देते हैं अपनी थाट देते हैं बढ़ हम पूरी तरह से स्योर नहीं होते हैं को परिस्थितिया हमारे साथ होगी या नहीं होगी हम बस एक संभावना बेक्त करते हैं उसी संभावना का mathematical region, mathematical measurement हमने probability का नाम दे दिया अब उसको define करते समय मैंने कल इस सारी बातों को बताया था कि the mathematical measurements of the certainty and uncertainty मतलब किसी भी निश्चिता और अनिश्चिता को measure करना mathematically गड़ती रूप से ही probability कहलाता है इसको पढ़ने के दौरान मैंने आपको एक चीज़ बताया कि हम एक प्रकार का भिन्य प्राप्त करते हैं जिसमें हमने probability को पढ़ाते समय आपको कहा था यह किसी भी प्रकार की यह किसी भी प्रकार के event जो की event तब generate होते हैं जब हमारे सामने कोई experiment किया जाता है उस experiment से बहुत सारे outcomes generate होते हैं जिनको हम sample space कहते हैं इस एक sample space जिसको प्रतिदर समिष्ट भी कहते हैं उससे कई सारे events generate होते हैं कई सारी घटनाएं घटती हैं इन सब को कल मैंने आपको basic तौर पर समझा दिया था घटना के भी दो रूप मैंने आपको बताया था परतंत्र होती है, dependent and independent सबतंत्र घटना होती है किसी एक घटना जिसका नाम अगर हम लोग A रख दे उस A का जो probability denotion होता है, probability representation होता है कुछ इस प्रकार से किया जाता है जिसमें मैंने आपको बताया था इस बिल भी यन आफ ए अपान यन आफ यस हो जाता है मतलब आप ऐसे समझने की कोशिस करिए कि किसी भी एक action, किसी भी एक activity को परफाम किया तो जितनी पूरी संभावना होती है उसके सारे outcomes को हम yes में रखते है नमबर आप और जो हमारे favor की चीज होती है उसको हम यन आफ A में मतलब उपर की तरब रखते हैं जो यह ratio बनता है वही probability कहलाता है और इस किसी भी probability का मान greater r equal to 0 होता है unless r equal to 1 होता है मतलब कोई भी probability, कोई भी प्राइकता ना तो 0 से छोटी हो सकती है, मतलब negative हो सकती है ना ही एक से बड़ी हो सकती है इस बात को मैंने कल आपको समझाया था मैंने आपको प्रस्णों के प्रकार भी बताया कि कुछ इस प्रकार के प्रस्ण आपकी परिच्छा में आ सकते हैं सिक्कों के अधार पर आ सकते हैं डाइस पासे के अधार पर आ सकते हैं तास के पत्तों पर की अधार पर आ सकते हैं थैले में गेंदे रखी गई हैं, उस पर अधार हो सकते हैं, दिनों पर अधारी प्रस्ण हो सकते हैं, मतलब एक लंबा एप्रोच इस पूरे कॉंसेप्ट का होता है। कल मैंने आपको सिक्कों को साथ साथ हमने डाइस के प्रस्णों को कराया, इनकी परिस्थिती को भी आपको समझाया, कि अगर हम एक सिक्के को उचा लें, दो सिक्के को उचा लें, एक डाइस को हम रोल करें या दो डाइस को रोल करें, तो क्या संभावन आए आएंगी, किस प खेले हो चाहिए ना खेले हो अगर हम थोड़ी से टेक्निकल पढ़ाई कर रहे हैं तो हमको इसको पढ़ना जरूरी होता है यहाँ पर एक लॉजिक वर्ग करता है इसके लिए हम पूरे तास के पत्तो को आपके सामने उपिन करेंगे आपको समझाएंगे किस प्रकार से तास क प्लेंग कार्ड हम परचेघ करते हैं खरिता हैं तो उस पैक में 52 कुल पत्ते होते हैं 52 कार्ड होते हैं इन 52 कार्ड का क्लासिफिकेशन देखी हम दो पार्ट में पहले करते हैं पूरी चीछ को अगर यहाँ से आप अबजर्ब कर पाते हो, समझ पाते हो तो प्रसन एकदम स हमारे सामने red होंगे मطلب उसको हम लाल कहँएंगे मतलब 52 को दो रूपों में बाट दिया जाता है 26 काले होते हैं और 26 आपके लाल होते हैं इसको आप black कह सकते हैं इसको red कह सकते हैं इस प्रकार से दो अलग-अलग भंडों में break कर दिया गया इस 26 का फिर से दो यहाँ पर distribution होता है जिसमें एक पहला जो पार्ट होता है उसको हम spade कहते हैं अंग्रेजी में दूसरा पार्ट आपका club कहलाता है इस spade को हम लोग यहाँ पर काला पान कहते हैं इस spade को हम लोग काला पान कहते हैं हिंदी में जबकि club को हम चड़िया कहते हैं इसी तरह से जैसे इसमें दो पार्ट बने हैं उसी तरह से लाल में भी दो पार्ट बनेंगे जिसमें 13 अब देखिए इनकी जो संख्या बनेगी आपको clear हो गई 13 A होगी और 13 A भी होगी अर्थात आप समझ गया होंगे 13 यहां पर हर्ट होगा 13 हर्ट होगा और 13 यहां पर डाइमेंड होगा अब अगर इनके नामों की बात की जाए तो आप समझने की कोशिस करिए हर्ट को हम लाल पान कहेंगे हर्ट को हम लाल पान कहेंगे जब फिर डाइमेंड को हम ठीकरी कहते हैं इस तरह से इनके हिंदी नाम दिये जाते हैं आप अपनी आम बोलचाल के बादसा में जो सब्दों का प्रियोग करते हैं वो आप जानते होंगे बेटर तरीके सुझे मुझे बताने की जरूरत नहीं है कुछ जो एप्रोच है गड़ती है या हमारा प्रोसीजरल उसको मैं यहां पर समझाने की कोसिस कर रहा हूँ मैंने कहा कुल बावन प्लेइंग कार्ड जो की एक तास के गड़्डी में होते हैं उनको हम दो पार्ट में सबसे पहले ब्रेक कर सकते हैं 26 काला 26 लाल देन आप्टर हम उस 26 को भी फिर 13 तेरा में 13 तेरा में ब्रेक करते हैं काले वाले जो दो पार्ट होते हैं उसमें 13 स्पेड जिसको हम काला पान 13 कलब जिसको चिडिया 13 हर जिसको लाल पान ठीकरी diamond कहा जाता है अब इसका जो distribution होगा अगर हम एक समझ जाएंगे तो हम सब को समझ जाएंगे मतलब presentation एक ही तरह से होगा बस symbol उसमें color उसमें बदला रहेगा अब ये जो 13 होते उन 13 के बारे में समझ ये 13 में पहली चीज तो आपके पास कुछ face card होते हैं face card मतलब जिनके चेहरे होते हैं जिसमें सबसे पहले king सबसे पहले king जिसको आप बासा कहते हैं राजा कहते हैं यहाँ पर इसके बाद होती है queen यहाँ पर ध्यान दीजेगा जिसको हम बेगम कहते हैं रानी कह सकते हैं इसके बाद होता है यहाँ पर jack, jack का मतलब गुलाम होता है इस case में गुलाम हुआ, इसके बाद बन कर आता है ace, ध्यान दीजेगा इसके बाद बन कर आएगा ace, ace को 1 का कहा जाता है, ए इसको एकका कहा जाता है, जैसे हम इसको बड़ा ही valuable card मानके चलते हैं, कि एक हमारा क्या है, एकका है, ए हमारे बन गए face card, face card के बतलब हमारे पास 4 अगर face card हैं, तो एक से लेकर 9 तक हमारे पास number card भी होते हैं, संख्या में जो होते हैं, number card होंगे, जो कि संख्या में होंगे अब उन संख्या के बात किया जाए तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ अब आप देखो, यहाँ पर सुरुवात होती है, इसको ध्यान में रखने की जरुवत होगी, वह दो से होती है अब यहाँ पर ऐसे समझने की कोशिस करीए, एह हमारे फेस कार्ड हो गया, एह आपका एकका हो गया, इसके बाद आपके नमबर कार्ड जो की दो से मतलब एक को भी अगर इंक्लूट करेंगे, तो दस तो नमबर हो गया, एक से लेकर दस तक, तीन आपके पास एक्चुल फेस हो गए, अब इन actual face और number को मिला दीजिए तो जो presentation इस पहले के लिए किया गया है, same to same यही इसके लिए भी होगा, इसके लिए भी होगा, इसके लिए भी होगा मतलब समझने की ये बात है कि इसमें अगर आएंगे तो इसमें भी king, queen और jack होगा ace होगा, 2, 3, 4, 5, 6 से लेकर 10 तक के number होगे same to same इसमें होगा, same to same इसमें होगा, बस फरक क्या होगा कि color बदल जाएगा, जैसे इसमें symbol बदलेगा केवल, क्योंकि ये आपका काला पान है, जबकि ये हचिडिया है तो केवल symbol बदलेगा, क्योंकि उसी तरह से होते हैं, अब हमारे सामने जो प्रस्ण बनते हैं किसी परिच्छा में वो बड़े ही इसी लेबल पर प्रस्ण बनकर सामने आते हैं, आप लोग अनभव करोगे, और आपको बहुत असानी से आप किसी प्रस्ण का उत्तर दे सकते हैं जैसे माली जे किसी परिच्छा में हम से प्रस्ण पूछा गया, कि हमने किसी एक बेल सफल्ड प्लेइंग कार्ड से, मतलब पैकाप बेल सफल्ड प्लेइंग कार्ड तास के बावन उन पत्तों में से अगर एक पत्ते को मैंने खीचा निकाला तो उसके राजा होने बात्सा होने की प्राइक्ता क्या होगी? अब आपको पता है कि कुल पत्ते हमारे सामने बावन हैं तो यन आप एस मतलब टोटल पॉसिबिलिटी आपकी क्या है? बावन है इस केस में यन आप एस आपके पास कितना है? 52 है, 52 है अगर हम लोग यहाँ पर बाजसाह के निकालने की होने की प्राइक्ता पता करना चाहते हैं तो बाजसाह को अगर हमने एक इबेंट A से जनरेट कर दिया तो यन आप A आपका क्या हो जाएगा यनाफे आपका 4 होगा क्योंकि एक बास्ता यहां पर एक यहां पर एक यहां पर जब हम इस बास्ता की प्राइक्ता फाइन करना चाहेंगे तो P आपे बिल बी यनाफे अपान यनाफ यस हो जाएगा मतलब आप देख पाएं हैं कि 4 बास्ता और 52 टोटल मतलब एक बटा 13 यहां पर इसकी प्राइक्ता हो जाएगी क्योंकि 13 चोगे 52 होता है 4 से डिवाइट कर दिया 52 को मेरी बात आपने समझा होगा कि यहां पर कैसे किया जा रहा है और किस तरह की इस्तिती हमारे सामने बन कर आ रही है यह असपस्ट हुआ होगा अब यहां पर अगर कोई कहता कि बासा और बेगम होने की प्राइक्ता क्या होगी तो बासा और बेगम मतलब हम दो लेंगे जैसे कि इसमें भी इसमें भी इसमें भी कुल मिलाके आठ होंगे और टोटल हमारे पास 52 है तो यह पान 52 कर देंगे इक्का होने की प्राइक्ता क्या होगी चार बटा बावन होगी काले इक्का होने की प्राइक्ता क्या होगी तो काले में दो ही इक्का बनेंगे दो बटा बावन होगी लाल दो होने की मतलब दो नंबर की बात में कर रहा हूँ होने की प्राइक्ता क्या होगी तो आप उसके हिसाफ से बता दीजिए मतलब अगर यह structure आपने proper प्लान कर लिया है समझ लिया है तो आपको इसके किसी भी प्रस्न में कोई doubt नहीं बनेगा इसलिए सबसे पहली चीज खुब गंभेता के साथ इस structure को समझिए और अगर मालीजे आप इस lecture को आज first time देख रहे हैं तो पहली चीज आप जा करके इसका पहला पार जरूर देखिए पहला पार अगर आप देखोगे तो आप दूसरे को relate कर सकोगे और बहुत ही असानी के साथ आप प्राइक्ता को हैल कर सकेंगे जो कि आपकी परिच्छा के लिए important है जो आपकी परिच्छा के लिए necessary है इस परिस्थिती को अगर हम प्रस्नों में ढालें तो कैसे प्रस्न बनेंगे इसको मैं एक एक करके दिखाता हूँ थोड़ा सा concept आपका जिससे clear हो सके मेरी बात को समझी देखी एक question मैंने board पर already लिख रखा है question है तास के 52 पत्तों में से एक पत्ते को याद रिच्छया खीचा जाता है मतलब सफल पैक एक प्लेइंग कार्ड है जब कभी आप देखते हैं कि जहां पे तास खेला जाता है वो लोग तास के पत्तों को सफल करते हैं जिसको हिंदी में peace ना कहते हैं कि आपस में पीसते हैं देन उसमें से एक pack मतलब कहते हैं कि उठा लो अब इसका अरत होता है कोई cheating नहीं है किसी पर प्रकार से किसी चीज को fix नहीं किया गया है इसलिए एक उठा देने से किसी को कोई doubt, कोई confusion नहीं रहता है तो उसने अगर एक पत्ते को निकाला तो कहा उनके बासा तथा बेगम होने की प्राइक्ता क्या होगी अब आपको पता है कि हर जगह 13 हैं यहां भी, यहां भी, यहां भी, यहां भी माली जी यह दोनों black के थे, यह दोनों red के थे अब आपको अच्छी तरह से पता है कि इसमें भी दो जगह king होगा मतलब इसमें भी king होगा, इसमें भी king होगा क्यों होगी, क्यों होगी, इसमें भी king होगा, इसमें भी king होगा सेम तो सेम इसमें भी क्वीन इसमें भी क्वीन इसमें भी क्वीन इसमें भी क्वीन आप समझ गए होंगे कुल मिला के मैंने अभी बताया था कि चार किंग होते हैं चार क्वीन होई तो कुल मिला के आठ किंग और क्वीन हो गई तिसकी प्राइक्ता मैं सिंपली कह सकता हूँ कि 8 बटा 52 होगी 4 दुना 8 कर दीजिए 4 तेरा बार 52 होता है तो 2 बटा हम इसको 13 कह सकते हैं मतलब अगर हमने कहा कि हम एक बिल सफल प्लेइंग पावन के तास के पत्तों में से एक पत्ता निकालते हैं उनके 27 तथा बेगम होने की प्राइक्ता 2 बटा 13 बनकर हमारे सामने आ रही है आप इस चीज को असपष्ट कर लिए होंगे समझ पाए होंगे दूसरी चीज हम से पूछा है आप देख लीजिए दूसरी चीज हम से पूछा है उनके लाल रंग के बेगम होने की प्राइक्ता क्या होगी अब आपको पता है कि अगर हम रेड की तरफ ही रहेंगे केवल तो रेड में भी दो पार्ट है आपने नोटिस किया कि आपको रेड में भी दो पार्ट हर्ट मिला था मतलब आपको लाल पान मिला था और डाइमेंड मतलब आपको ठीकरी मिला था तो इन दोनों में भी अलग-अलग बेगम थी मतलब क्वीन थी यहां भी थी यहां भी थी तो दो ही क्वीन है लेकिन अगर हम कुल की बात करें कुछ लोग कंफ्यूज हो करें के रेड 26 ले लेंगे तो इह गलत है यहां पर टोटल आउटकम्स आपका 52 ही माना जाएगा मतलब हम दो बटा 52 कर दें तो दो एक के दो होता है दो 26 यहां पर बावन हो जाता है मतलब इस प्रसंद का उत्तर आपका एक बटा 26 आजाएगा कहने कारत होता है कि अगर हम लोग यहां पर लाल क्वीन की बात करते हैं लाल रंग के बेगम की बात करते हैं तो लाल रंग की बेगम यहां पर दो बनेगी कुल मिला के हमारे पास बावन है तो दो बटा हमने बावन कर दिया एक बटा 26 यहाँ पर प्राइक्ता बनकर हमारे सामने आएगी यह बात आपने समझा अब दोसरी तरफ फिर से एक प्रस्थ हमने उठाया इसको देखिए इसको समझिए और कॉंसेप्ट को इंप्रूब करिए और कॉंसेप्ट को बेतर करिए कहा गया है तास की एक गड़ी में से एक पत्ता फिर से उसी तरह से याद रिच्छया खीचा जाता है ग्यात कीजिए इसके काला होने की प्राइक्ता अब आपको बताया गया था कि अगर 52 प्लेइंग कार्ड है तो ब्लैक आपके 26 है और रेड भी आपके 26 है ब्लैक 26 है और रेड 26 है अगर हम किसी ब्लैक को ही निकाल रहे हैं काले को ही निकाल रहे हैं इसके काला होने की प्राइक्ता simply 26 upon 52 हो जाएगी मतलब 1 बटा 2 हो जाएगी समझ लिजे कुल black 26 है और कुल total यहाँ पर मेरे सामने 52 है तो 26 बटा 52 मतलब 1 बटा 2 exact probability, exact प्राइक्ता हमको यहाँ प्राप्त हो जाएगी इसमें पूछा 1 होने की प्राइक्ता क्या होगी अब इसमें तो specify किया नहीं है एक्का क्योवल black का लेना है कि red का लेना है इसका मतलब हम पूरे 52 में से एक्का लेने जा रहे हैं अगर मैं पूरे 52 में से एक्का लूँगा तो आपको असपस्ट हो गया होगा कि हम 4 एक्के लेंगे भाई हर जगा पर हर 13 में एक बार एक्का जरूर है चार बटा आप बावन कर दीजिए इसका मतलब एक बटा 13 आपके इस प्रसन का उत्तर हो जाएगा एक बटा 13 आप नोट कर सकते हैं अगर हम बावन तास के पत्तों में से एक पत्ता निकालते हैं तो उसका इकका होने की प्राइक्ता एक बटा तेरा हो जाएगी अब आगे मैं बढ़ता हूँ एक और प्रस ने यहाँ पर बहुत बैतरीन देखी दिया गया है आप लोग समझोगे इससे भी अपने कॉंसेप्ट को और इंप्रूब कर पाओगे कहा गया तास की एक गड़ी जिसमें कुल बावन पत्ते हैं वास्तों में है यह एक पत्ता खीचा जाता है पत्ते के इकके होने के पच्छ में सयोगान उपात मतलब दोनों का जो रिस्पेक्टिव रेशियो है और क्या होगा अगर एक इकके इसमें मिलेगा एक इसमें मिलेगा एक इसमें तो कुल मिलाके चार इकके हमको मिल गए और हम अगर पूरे पैक की बात करें तो हमको पता है कुल बावन टोटल पैक प्लेइंग कार्ड का होता है वालडी दिया भी है मैं 4 बटा 52 कर दो मतलब 4 अनुपात 52 कर दो 4 1 के 4 होता है 13 के 52 होता है इन दोनों के भी जो अनुपात होना चाहिए वो एक अनुपात 13 होना चाहिए जो कि आपको पहले आपसन में साप साप दिया गया है तो इस तरह के प्रस्ण आपके तास के गड़ी पर dependent बनते हैं इसमें देखिए आपको उस problem किसी भी तरह की नहीं होगी केवल आपने अगर proper classification तास के पत्तों का सीख लिया है तो कोई प्रस्ण आपका नहीं रुकेगा इस बात को आप समझ रहे होंगे दूसरी चीज अब मैं जैसे थोड़ा सा आगे बढ़ूँगा तो आपको कुछ ऐसे प्रस्ण नजर आएंगे ऐसे कुछ प्रस्ण नजर आएंगे जो की जैसे पहले से भी मैंने mention कर रखा था कि आपको तास के पत्तों के साथ साथ एक ऐसे इस्थिती होती है कि माली जी हम कुछ गेदे अलग-अलग कलर की लेकिन सेम सेप सेम साइज की हमने डाल दिया मैंने कुछ ब्लैक गेदे कुछ रेड गेदे इस प्रकार से मैंने इस बैक के अंदर डाल दिया मैंने कुछ माली जी पांच रेड डाल दिया मैंने यहां पर चार ग्रीन डाल दिया इसी तरह स या नहीं जा सकता है। हम size अगर different होती तो हम जरूर पहचान लेते। लेकिन size same हैं अगर समानाकार की समानाकृती की हमारे पास अलग अलग या दे हैं। एक फैले में सब की सब डाली जाती है, उस दौरान अगर मुझे किसी एक पर्टिकुलर गेट की, चाहे ओ रेड हो चाहे ओ बलैक हो, चाहे ओ इस रेड हो, चाहे ग्रीन हो, चाहे ओ वाइट हो, अगर उसके होने की प्राइक्ता निकालना होता हम लोग निकाल सकते हैं. यहां पर जो प्रस्ण पूछे जाएंगे, वो पूछे जाएंगे, अगर इस तरह के ठैले में इतनी इतनी अलग अलग गिदें हैं, उनके लाल होने की प्राइकता क्या होगी, लाल आपके फिवर का है, और टोटल आप देख रहे हैं, यह टोटल है, टोटल जो मेरे सामने है वो पांच आर नो तीन बारा है और लाल की बात कीजिए तो केवल पांच है तो पी आफ रिड़ आपका हो जाएगा पांच बटा बारा आप समझगे हो कितना असा कॉंसेप्ट है कितना असा प्रस्ण बन रहा है कह रहा हो ग्रीन ना हो ऐसी गेदे not of the green मतलब पी आफ नाट अफ ग्रीन जो ग्रीन ना हो उनकी प्राइकता क्या होगी तो आप ग्रीन हो इसको निकाल कर एक से मानस कर सकते हैं या ग्रीन को काट दीजिए ग्रीन को अगर हम काट देंगे तो पांच और तीन मिल करके क्या हो जाएगा आठ हो जाएगा हम लिख सकते हैं आठ बटा बारा मतलब आप चार दुना आठ कर सकते हैं चार तियां बारा कर सकते हैं इसका उत्तर दो बटा तीन हो जाएगा तो पी आप not green will be टू अपान थ्री यह आप देख पारें कैसे बन रहा है मैंने आपको कहा आप चाहते तो अगर हम green होने की प्राइक्ता निकाल देते तो green होने की प्राइक्ता आप देख रहे हैं कि चार बटा बारा होता मतलब एक बटा तीन होता अब हम not up green कल मैंने इस बात को आपको बताया था कि अगर हम होने की इस्थिती पता कर लें तो ना होने के लिए आप एक को घटा दीजिए एक से उसको घटा दीजिए तो आपको असपस्ट हो जाएगा कि ना होने की प्राइक्ता क्या होगी जो मैंने पहले से आपको बता दिया है इस तरह के प्रसन आपके थैले पर dependent बनते हैं मैं कुछ प्रसनों को आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ आप लोग देखिएगा कहा गया तीन लाल चार हरी तथा तीन काली गेदे मतलब किसी एक थैले में यहाँ पर बोला गया है तीन रेड है चार ग्रीन है चार ग्रीन है मतलब हरी है और तीन यहाँ पर ब्लैक है काली है ध्यान दीजेगा गेदों के एक समूव में से मतलब एक थैले में इस प्रकार की समानाकरती की समानसेब की गेदें हैं इनके लाल गेद ना होने की प्राइक्ता क्या होगी हमसे पुछा गया है ग्यात कीजिए लाल गेद ना होने की प्राइक्ता तो लाल गेद मतलब रेड को छोड़ दीजिए और अगर P आप not red हम को fine करना है तो मैंने अभी जैसे इसके पहले वाला बताया उसी प्रकार से आप दोनों तरह से उत्तर दे सकते हो अब red को छोड़ कर इन दोनों को ले लिजिए तो जो दोनों मिलकर 7 हैं और total गेदो की संख्या यहाँ पर 3, 3, 6, 4 10 है तो 7 बटा 10 लिखा जा सकता है या अगर हम केवल red की probability fine कर लेते जो की 4 बटा 10 होती क्यों? क्योंकि सारी 3 बटा 10 होती क्यों? क्योंकि आपको जो red की संख्या दिख रही है इसमें ओ है 3 3 दिख रही है और पुल संख्या हमने देखा कि 10 है 3, 3, 6, 4, 10 तो पी आप red अगर मुझे 3 बटा 10 दिख जाता तो पी आप not red अगर fine करना होता तो 1, minus 3, 5, 10 कर देते तो 7 बटा 10 तो ऐसे ही बदा चल जाता मतलब हम चाहेंगे तो पी आप red हम निकाल सकते हैं पी आप not red भी निकाल सकते हैं हम कुल में से लेके निकाल सकते हैं मतलब जो इस्कृती मैंने यहाँ पर समझाए किसी भी situation से चलकर उत्तर दिया जा सकता है दूसरा इसने हमसे का हरी तथा काली गेद होने की प्राइकता केवल इसने हरी तथा काली की बात किया है मतलब इसने यहाँ पर तीसरा जिसे हरी मतलब green और black आपको काली दिख रहा है मतलब इसने भी red को ना होने की बात की है इस statement को कह करके उसने एक तरह से red को ignore किया है मतलब इसने केवल हरी तथा काली गेदो की बात किया है जो कि कुल मिला के साथ है मैंने कहा green प्लस red green प्लस black इनकी probability अगर मुझे fine करनी है तो green कुल 4 है और आपको black 3 दिख रही है तो यहाँ पर 4-3-7 है और कुल संख्या 10 है तो उत्तर 7 बटा 10 इसका भी हो जाएगा चाहे आप वैसे read करिए चाहे ऐसे read करिए आप answer तो तुरंद कर सकते हैं यहाँ बात भी आपको clear हुई होगी कैसे इस तरह के प्रसन का उत्तर दिया जा सकता है आगे मैं बढ़ूँगा इसी पर और एक दो प्रसन हम देखें तो ज़्यादा असपस्ट हो पाए पूरा concept अब देखिए हमसे कहा गया 20 हरा 20 हरा मतलब 20 green 25 red 15 lal मतलब 15 red एक बरतन में डाले जाते हैं 20 हरा और 15 lal गेद एक बरतन में डाले जाते हैं एक हरा गेद को चुनने की प्राइकता कितनी होगी एक हरा गेद अगर हम सोच रहे हैं तो आपको पता है कि आप हाथ डालेंगे बैक के अंदर तो आपको पता है कि कौन सी गेद निकलेगी आपको बिल्कुल नहीं पता है लेकिन उसके हरा होने की प्राइकता तो हरा होने की possibility मुझे 20 की नजर आ रही है मतलब 20 बार ऐसी इस्थिती हो सकती हम हरी गेद चुनेंगे जबकि कुल गेदों की संख्या देखा हमने तो यहाँ पर हमारे सामने 20 और 15 को जोड़ दिया जाए कुल 35 गेदे हमको बॉक्स में दिख रही है थैले में है उनके केवल इसने बोला है हरा गेद चुनने की प्राइकता क्या होगी तो हरा की संख्या 20 है तो मैं 20 बटा 35 कर देता हूँ 20 बटा 35 मतलब 5 चोगे 20 पान सते 35 answer will be 4 upon 7 answer will be 4 upon 7 जो की थर्ड आपसन में आपको दिखी दिया गया है this will be the correct answer असपस्थ तिस्थिती है आपने नोटिस किया कि अगर हम से केवल ग्रीन का पूँच रहा था तो ग्रीन की संख्या 20 टोटल 35 तो 20 बटा 35 चार बटा 7 आपके सामने असपस्थ एंसर इस question का बन रहा है इस तरह के और प्रस्णों को भी ध्यान दीजेगा लेकिन हम आपको जैसे अभी बताएं है कि हमने आपसे कहा कि इस्थिती क्या है इस्थिती हमने जैसे अलग अलग situation की बात करी मैंने guard की बात करी मैंने ऐसे ही आपको back की बात करी इस प्रकार का एक बड़ा ही important आप लिख लीजिए कचा इस सब्द को एक बहुत important प्रसन आपकी परिच्छा में पूछा जाता है जैसे हम सबको अच्छी दरस इस बात की जनकारी है कि जो year को हम दो कटेगरी में डिवाइड करते हैं एक आपके समानने वर्स होते हैं दूसरे leap वर्स होते हैं आपको इसको असपस्ट तोर पे आप रिजिनिंग में भी इस बात को जानते हैं समानने वर्स होता है और एक leap वर्स होता है समानने की बात करो तो 365 दिन होते हैं जबकि leap की बात करें तो 366 दिन होते हैं इसमें एक दिन बढ़ जाता है जो की हर 4-4 साल के इंटर्वल पर आता है जब आपकी 29 days की फेवक होती है इस बात को आप असपस्ट जानते हैं अब अगर जैसे मानी जी हम किसी महीने में या किसी साल में अगर हम दिनों को notice करें आपको पता है कि हम सभी जो पैदा होते हैं तो हम सब अगर किसी एक सोसाइटी में बहुत सारे लोग हैं लेकिन आपको अच्छे से पता है कि अगर हम उनको क्लासिफाई करें हर साथ बेक्ती के बाद अगला बेक्ती एक दिन को रिपीट कर जाता जो उसकी बर्थडे होती है और रिपीट करना शुरू कर देती है भाई अगर आपने सोचा कि यहाँ पर एक हजार लोग बैठे हुए हैं एक हजार में क्या सभी का बर्थडे सेम हो सकता है डे की बात में कर रहा हूँ जैसे संडे, मंडे, ट्यूजडे, वेंजडे, थर्सडे, फ्राइडे, सटर्डे यह जो दिन है यही तो किसी ना किसी का बर्थडे होगा तो हर साथ दिन के बाद बेक्ती रिपीट करना शुरू कर देता है मतलब ऐसे मैंने कहा कि अगर एक महीने में मा लीजे मैंने कहा 30 दिन है तो उस 30 दिन में हर एक दिन के आने की पॉसिबिलिटी अगर मैं सोचूंगा संडे की, मंडे की ट्यूजडे की, वेंजडे की, थर्सडे की सब की, तो साथ से मैं अगर इसको डिवाइड कर दूँ तो साथ से डिवाइड करते ही हर एक दिन, चाहे हो संडे हो चाहे हो मंडे हो, चाहे ट्यूजडे हो सब के सब 4-4 बार आएंगे सब के सब 4-4 बार आएंगे अब जो हमारे पास दो दिन बचा, साच्चों के 28 होने के बाद ये जो दो दिन बचे हैं ये दो दिन आगे में इनही में से कोई न कोई repeat कर लेगा मतलब हो सकता है Sunday पांच बार आए तो Monday भी पांच बार आजाएगा हो सकता है कि Monday पांच बार आए तो Tuesday आ सकता है इस तरह से ये चीजे repeat हो जाएगी ऐसे ही अगर मैं 365 को 7 से भाग दूँ तो 7 में कितना बार जाता आप देखी 7, 35, 7, 12, 14, मतलब एक fix हो गया कि 52 days, 52 days का मतलब 52 time हर एक दिन repeat होता है पूरे साल में, जैसे Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, इस सब के सब 52 बार पक्का आते हैं समाने वर्स में, अब 52 अगर खतम हो गया, तो आपने देखा कि यहां पर 52 times मतलब बार गय तो आपने notice किया कि एक दिन सेस बचा, इसमें हमने notice किया कि एक दिन सेस बचा, अब जो एक दिन बचा है वह एक दिन कुछ भी हो सकता है, सातों में कुछ भी हो सकता है, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, कुछ भी हो सकता है, मतलब कोई एक दिन आपका तिरपन बार आएगा, वो कुछ भी हो सकता है वो तिरफन बार आएगा यही चीज अगर मैं 306-6 को 7 से डिवाइड करूँ तो आपको पता है 52 बार जाएगा लेकिन 2 सेसफल बचेगा अब जब 2 रिमेंडर बचेगा तो 2 ऐसे दिन होंगे जो कि 53-53 टाइमस आएंगे पूरे वर्स में हमारे यहां एक प्रस्न प होता होगा क्योंकि सेसफल इसमें एक बचता है जो की खुद को 53 बार रिपीट करता है जब की यही चीज अगर लीप इयर में आप जाओगे तो हर एक दिन 52 बार रिपीट होता यह पर Yet दो दिन ऐसे होते हैं जो खुद को 53 टाइमस रिपीट करते है हमारे यहां जो प्रस् प्रसन ने देखी हमारे सामनी क्या है एक लीप वर्स में केवल 52 मंगलवार आने की प्राइक्ता क्या होगी इस प्रसन को हमसे पूछा गया है तो आईए हम लोग एक प्रसन देखते हैं कि एक लीप वर्स में केवल 53 या हम केवल को यहां से हटा दे केवल से कोई मतलब नहीं ह कि 53 मंगलवार आने की प्राइक्ता क्या होगी एक लीप वर्स में इसने हमसे कहा कि 33 मंगलवार आने की प्राइक्ता क्या होगी और दूसरा हमसे पूछा एक समान्य वर्स में 53 मंगलवार आने की प्राइक्ता क्या होगी आप इसको ध्यान में रखिएगा यह आपके सामने एक प्रस्न है इसने हमसे कहा है एक leap verse में तिरपन मंगलवार तथा एक समान्य verse में तिरपन मंगलवार आने की प्राइक्ता क्या होगी अब आपने देखा था leap verse में हमने देखा कि remainder 2 आया था मतलर 7 में से 2 दिन ऐसे होंगे जो की यहाँ पर 53, 53 टाइम्स आ सकते हैं तिसलिए इसकी जो प्राइक्ता बनेगी वह 2 बटा 7 बनेगी अगर हम लोग यहाँ पर कह सकते हैं इसकी probability leap verse में 53 टाइम्स मंगलवार आने की प्राइक्ता की बात अगर मैं करूँगा तो वह आपकी 2 बटा 7 होगी जबकि यही चीज़ अगर सामान्य वर्स में लेकर आएंगे तो remainder एक होता है और इस समय अगर हम लोग 53 मंगलवार लाने की प्राइक्ता की बात करेंगे तियह आपको पता है कि successful अगर एक तो एक ही दिन ऐसा होगा साथ में जो इस प्रकार की possibility को फालो करेगा जो कि इसकी प्राइक्ता एक बटा साथ हो जाएगी आपसे ऐसा प्रस्न पूछा जाएगा बस आप असपस्ट किये रहना कि वह लीप वर्स है कि समान्य वर्स है क्योंकि लीप वर्स में remainder 2 होता है इसका मतलब दो दिनों के chance बनते हैं तो यह दो बटा साथ होगा जबकि समान्य वर्स में यहाँ पर एक remainder बनता है तो यहाँ पर एक बटा साथ होगा यह इन दोनों प्रस्नों का उत्तर होगा आपको बस इस प्रस्न की importance को समझनी है और इस प्रस्न के ऊपर बस इतना ही अंधर आपको देने की जरूरत है आपके यहाँ गर एक प्रस्न पूछा जाता है तो एटीस आप इसको परफाम कर सको दे सको यह हमारा इस प्रस्न का उत्तर हो गया समझाया कि कैसे leap verse और कैसे समान्य वर्स की दिनों की संख्या के हिजाब सो उसकी प्रायक्ता को निर्धारित किया जाता एक प्रस्ण इसका जो बनता था मैंने आपको बताया कि 53 मंडेस के होने के चांसेश वो भी अलग-अलग कब के लिए एक समानने वर्ट्स के लिए, एक लीप वर्ट्स के लिए हम लोग कैसे निकाल सकते हैं अब इसके बाद देखी इसमें एक और प्रकार के प्रस्न जो की थोड़ा सा माइस टाइप का मिसलेनियास टाइप के होते हैं जो आपके concept पर dependent होते हैं कैसे, जैसे मैंने आपको पहले भी बता रखा है कि अगर किसी एक चीज़ के दो ही outcomes हो रहे हो मतलब कभी-कभी कहते हैं कि आपको answer देना है केवली SR9 में या आप कोई फाम में option रहता है, column रहता है कि हाँ या नहीं में ही टिक करना है आप इस तरह की तमाम सारी चीज़ों को फिल कर चुके हैं कोई परिच्छा हुई तरह एक छात्र फेश फेल होगा या पास होगा किर्केट मैच हुआ तो जीतेगा या हारेगा इस प्रकार की स्तिती के अनुसार एक प्रस्ण बनाए गया एक परिच्छा में छात्र एक के उत्रीड होने के चांसिस या प्राइक्ता 0.6 है उसके अनुत्रीड होने की प्राइक्ता क्या होगी अब 0.6 को आप चाहें तो बिन बना दें आप समझ गए होंगे कि या 6 बटा 10 हो सकता है मतलब 3 बटा 5 भी कहा जा सकता है अगर इसके पास होने की प्राइक्ता उत्रीड होने की प्राइक्ता 3 बटा 5 है तो फेल होने के लिए अगर हम लोग बात करेंगे तो यह 1 माइनस 3 बटा 5 हो जाएगी मतलब आप इसको 2 बटा 5 कह सकते हैं केवल अगर एंसर हमारे दसमलों में ही दिया गया है दिया हो घबडाने की कोई जरूत नहीं है जस्ट एक से मानस कर दीजिए हां का दिया है तो नहीं का निकलेगा नहीं का दिया है तो हां का निकलेगा आप ऐसे प्रसनों को अराम से कर सकते हैं एक और प्रसन इस पर देखते हैं हम लोग कहा गया कि किसी परिच्छा में छात्र करनी है आपको पता है फेल प्लस पास जिसे हेड प्लस टेल अगर दोनों की बात करें तो completely one मिलता था इसी प्रकार से अगर हम पास और फेल दोनों की प्राइकता को अगर हम जोडेंगे तो एक आएगा इस बात को आप दिमाग में सेट कर लीजिए अब आप समझो इसने कहा फेल होने की प्राइक्ता की दो तिहाई है तो अगर हमारे पास फेल होने की प्राइक्ता फेल होने की अगर प्राइक्ता होने की प्राइक्ता को अगर हम लोगों ने एक्स समझा तो पास होने की प्राइक्ता आपकी क्या हो जाएगी पास होने की प्राइक्ता आपकी इसकी दो तिहाई मतलब दो बटा तीन एक्स हो जाएगी यह देखिए यह आपके पास होने की प्राइक्ता बन गई फेल होने को मैंने ऐसे हजुम किया था अब इन दोनों प्राइक्ताओं का जोड़ x प्लस 2y 3x दोनों का जोड़ 1 होना चाहिए मतलब 3x और 2x मिलके 5x बटा 3 बराबर 1 होना चाहिए तो आप x कामाने हाँ पर 3 बटा 5 बता सकते हैं लेकिन x है क्या ये तो फेल होने की प्राइक्ता है आपको क्या करना है पास होने की प्राइक्ता निकालनी है आपके पास दो तरीका था यहीं से EC को एक से घटा देते तब भी आ जाता नहीं तो आप लिख सकते थे 2 बटा 3 गुड़े X मतलब 3 बटा 5 3 तीन से कटा 2 बटा 5 हो जाएगा 2 बटा 5 उस चातर B के पास होने की प्राइक्ता हो जाएगी मैं चाहता तो डारेक्ट PC को एक से घटा करके भी एंसर बता सकता था बट यहां पर पूरे प्रोसेस को आपने समझा कि हम ऐजे कर सकते हैं अब ऐसे प्रस्णगर परिच्छा में मिलेंगे तो आपको समस्या नहीं होगी अभी भी मैं आने आपको बताए कि हमने कोई Permutation Combination नहीं अपलाई किया है फिर भी हम 90 से ज़्यादा प्रतिसत के प्रस्णों को ऐसे कह सकते हैं हमारी परिच्छा में पूछे जाते हैं उस अस्तर के प्रस्णों को कर लिए हैं लेकिन फिर भी मैं सेसन लूँगा इसके और एक टाइम इंटर्वल के बाद मैं Permutation Combination को क्लियर करते हुए अब कुछ और अस्तरी प्रस्णों को भी इस पे कबर करूँगा वह टापिक भी आपको बहुत ही आराम से क्लियर होगा पूरे सेसन को अगर आपने देखा है तो यह पूरा टापिक आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा अगर आप अभी को क्लिक करके देख रहे हैं तो आप स्टार्टिंग से देखो सब कुछ समझो और मैं आपको कहूँगा इसको भी देखने से पहले इसका पार्ट वन देखना तो आपको सब बाते क्लियर हो जाएंगी आज इतना ही मैंने संस्थान की तरफ से आपको प्रोवाइड किया हमारे इस लेक्चर के माद्धम से आप प्रोवेबिल्टी को सीख सकते हैं जो किसी भी परिच्छा के लिए बहुत यूपियोगी होता है